नमस्ते, आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं। देखते हैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग क्या है और इस रिश्ते की एनर्जी क्या है, ओवरऑल क्या चल रहा है इस रिश्ते में, कोशिश करते हैं जानने की। सबसे पहला कार्ड है नॉट फॉर यू, ठीक है। नंबर सिक्स यहाँ पर कुछ खास हो सकता है। ओके, और क्या है? Milk and honey, number fifty one, five plus one six number. और यहाँ पर है इन, और यहाँ पर है राउंड एंड राउंड, एक के नीचे एक दो कार्ड आए थे, यहाँ पर इन है, यहाँ पर राउंड एंड राउंड है। तो ये है आपके रिश्ते की ओवरऑल एनर्जी, आप देख रहे हो। यहाँ पर है नॉट फॉर यू। आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि आप उस इंसान से भी अच्छा कोई पर्सन डिज़र्व करते हो, आप हर चीज़ में इस इंसान से बेटर हो सकते हो, और इसलिए इस इंसान को ऐसा लगता है कि आप इनके लिए नहीं बने हो, आपके लिए कोई और इससे भी अच्छा इंसान बना है, ठीक है। यहाँ पर है मिल्क एंड हनी। ये इंसान बहुत मीठी मीठी बातें करते हैं क्या? हो सकता है बहुत मीठी मीठी बातें करके इस इंसान ने पास्ट में आपको, हो सकता है आ, क्या बोलते हैं उसको, अपने काम निकलवाना मीठी मीठी बातें करके, ऐसा हो सकता है कि इन्होंने आपके साथ किया हो। आपके पर्सन आजकल बहुत इमोशनल हो रहे हैं आपके लिए। उस इंसान के दिल में प्यार तो है, वो आपको इमोशनली फील कर सकते हैं। और यहाँ पर है राउंड एंड राउंड। इस इंसान को ऐसा लगता है कि वो इस रिश्ते को कितना भी ख़त्म करने की कोशिश कर ले, वो इंसान आपको भूलने की कोशिश कर ले, लेकिन ये हो नहीं सकता, ये पॉसिबल नहीं है उस इंसान के लिए। राउंड एंड राउंड, मुझे ऐसा लगता है कि एक पैटर्न सा चल रहा है आप दोनों के बीच में, वही, ठीक है, मतलब कुछ नेगेटिव सोच है, आना जाना रहता है, ऐसा कुछ चल रहा है कि जो घूम फिर कर वापस वही होता है। आप कितना भी कुछ पॉजिटिव सोचने की कोशिश कर लो, कितना भी कुछ कर लो, वही चीज़ें फिर से घूम फिर कर आपके पास आ जाती है। और अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि इंसान आपसे लेट गो कर चुका है, आपसे मूव ऑन कर लिया है इस इंसान ने, तो ऐसा नहीं है। ये इंसान घूम फिर कर आपके ही पास वापस आने वाला है, डरने की आपको बिल्कुल चिंता नहीं है। नंबर पच्चीस, नंबर सिक्स, नंबर दो, ये आपके लिए कुछ खास हो सकता है। डबल सिक्स यहाँ पर आया है, यहाँ पर भी सिक्स है, यहाँ पर फाइव वन, इसकी टोटल सिक्स आती है। तो सिक्स नंबर आपके लिए आया है यहाँ पर। डबल सिक्स, ट्रिपल सिक्स शायद आपको दिख रहा हो या आपके पार्टनर को दिख रहा हो। सच्चाई ये है कि इंसान आपसे प्यार करता है, ठीक है। यहाँ पर इमोशंस बहुत है, इस इंसान के दिल में आपके लिए बहुत रिस्पेक्ट भी है, लेकिन प्रॉब्लम ये हुआ है कि इस इंसान को हमेशा ऐसा ही फील होता रहा है कि आपके घर वाले इस शादी को नहीं मानेंगे या आप इस इंसान से भी ज़्यादा बेटर डिज़र्व करते हो। ऐसे कुछ ख्याल आपके पार्टनर के मन में बैठ गए हैं और इसी वजह से वो इंसान आपको इग्नोर करता रहा है।
लेकिन अब यह हालत हुई है कि इंसान खुद लीड करना चाहता है इस रिश्ते में, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इमोशंस फील कर रहे हैं आपके लिए। उस इंसान को ऐसा लगता है कि बस आपको मिलना है, आपको देखना है, आपसे बात करनी है, तो वो खुद ही अब इस रिश्ते में लीड करना चाहते हैं। और जब भी वो आएंगे तो गुस्सा नहीं करेंगे, बड़े मीठी मीठी बातें करेंगे, बड़े शांति से बातें करेंगे। बहुत कम लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि अगर आपके पार्टनर ने आपको रिजेक्शन दिया है और हज़ारों कोशिशें करने के बाद भी अगर वो इंसान आपके ज़िंदगी में वापस नहीं आ रहा है, बहुत दिन हो गए, मे बी सालों साल हो गए, तो इसका मतलब है भगवान आपको उस इंसान से बचा रहा है, क्योंकि वो इंसान आपके लिए नहीं बना है, आपके लिए कोई और बना है और वो आपके लाइफ में ज़रूर आएगा। ठीक है, तो हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगा, लेकिन यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि भगवान आपको इस इंसान से बचाना चाहते हैं और इसलिए इंसान आपकी ज़िंदगी में नहीं आ रहा है। ओके, हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं हो सकती, जनरल रीडिंग है। ओके, तो आप समझ रहे हो ये किसके लिए है। और यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जिनके लाइफ में लगातार एक साइकिल जैसे कि चल रही है, वही चीज़ें घूम फिर कर वही चीज़ें होती है। अगर आपके झगड़े हो रहे तो कुछ दिन ठीक हो जाता है, फिर वापस आपके झगड़े होने लगते हैं। मतलब एक साइकिल, एक जो पैटर्न है वो लगातार चल रहा है और ये आपके लिए एक चैलेंज बन गया है इस साइकिल को ब्रेक करना। घूम फिर कर वही बातें होती है। अगर आप एक दूसरे के ऊपर शक करते हो तो थोड़े दिन अच्छे रहते हो, फिर वापस एक दूसरे के ऊपर शक करने लगते हो। मतलब एक ही पैटर्न घूम फिर कर वापस आ रहा है इस रिश्ते में, वो चाहे कोई भी बात हो सकती है, कोई भी। बहुत सारे ब्लेम गेम आपने खेले हैं दोनों ने भी, आपके पार्टनर ने भी आपको बहुत ज़्यादा ब्लेम किया है, आपने भी उस इंसान को बहुत ज़्यादा ब्लेम किया है। तो ये साइकिल चलती ही रही है और इसको ब्रेक करना अब आपके हाथ में है। नहीं रहना है उस हालात में, नहीं करना है एक दूसरे के ऊपर शक। ये साइकिल आप खुद तोड़ सकते हो। भले ही इस इंसान को ऐसा लगता हो कि वो इंसान आपके लिए नहीं बना है, आप कोई और बेटर डिज़र्व करते हो, लेकिन आपका प्यार आपको ज़रूर मिलेगा। ऐसी एनर्जी यहाँ पर है। गाइज, आपको डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये मिल्क एंड हनी जो कार्ड है वो बता रहा है कि इस इंसान को आपके लिए कितना ज़्यादा पैशनेट सा वो फील कर रहा है आपके लिए। आपके पर्सन आपको पाना चाहते हैं, उस इंसान को बहुत पैशनेट सा फील हो रहा है आपके लिए, इमोशनली भी फील कर रहे हैं और फिजिकल अट्रैक्शन भी हो रहा है और वो आपको पाना चाहते हैं। ठीक है, तो ये बात है यहाँ पर। आपके लिए मैसेज है सरेंडर। देखो गाइज, आपको सरेंडर करने के लिए कहा जा रहा है यहाँ पर। अगर आप let go करोगे, ठीक है, जैसे कि ये राउंड एंड राउंड हो रहा है, कुछ चीज़ें ठीक नहीं हो रही है, लेकिन पुरानी चीज़ों से आपको let go करना है, पुरानी बातों में अटक कर आपको नहीं रहना है। ठीक है, आप दोनों को एक दूसरे को स्पेस देने की आवश्यकता है। मे बी यहाँ पर बहुत ज़्यादा, जैसे कि मैंने पहले बोला कि यहाँ पर बहुत ब्लेम गेम्स है, आप दोनों एक दूसरे को समझने की कोशिश नहीं कर रहे हो, एक दूसरे के करीब आने की ज़रूरत है यहाँ पर, एक दूसरे को स्पेस देने की ज़रूरत है, विश्वास रखने की ज़रूरत है एक दूसरे के ऊपर। आपको ना अपने अंदर झांकने की आवश्यकता है कि ये जो हालात है ये क्यों हुए हैं। सिर्फ सामने वालों को ब्लेम कर रहे हो आप दोनों भी। देखो आपके पार्टनर आपको ब्लेम कर रहे हैं, आप अपने पार्टनर को ब्लेम कर रहे हो, तो दोनों को भी सबसे पहले अपने अंदर झांकने की आवश्यकता है कि ये जो भी गलतियां हो रही है ये क्यों हो रहा है ऐसा, और क्या अपने अंदर सुधार लाने की आवश्यकता है आपको। आप दोनों एक दूसरे को बहुत प्यार करते हो। देखो यहाँ पर आप दोनों एक दूसरे को मिलना चाहते हो, एक दूसरे में खोना चाहते हो, एक दूसरे के करीब आना चाहते हो। आप दोनों एक दूसरे के बिना कितने उदास है वो, कितने अकेले पड़ गए हो, रातों की नींद गायब है दोनों की भी, इतने ज़्यादा परेशान आप दोनों एक दूसरे के लिए हुए हो और आपको ज़रूरत है खुद को समझने की, ठीक है, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है यहाँ पर। अगर आप इस इंसान से सच्चा प्यार करते हो तो सिर्फ इस इंसान को ही नहीं, आप अपने आप को भी सोचो, अपने आप के ऊपर भी ज़रा रिसर्च करो कि क्या गलतियाँ हो रही है आपसे, ठीक है। ठीक है, अब देखते हैं टैरो से। देखो सबसे पहला ही कार्ड यहाँ पर क्या है, द लवर्स। मैंने बोला ना आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा प्यार है, बहुत ही ज़्यादा प्यार है। सबसे पहले कार्ड ने ही ये क्लियर कर दिया कि आप दोनों एक दूसरे से कितना प्यार करते हो, ठीक है। तो शक मत करो एक दूसरे के ऊपर, अपने प्यार पर तो विश्वास रख ही सकते हो ना, अपने प्यार पर विश्वास रखो। द फुल, डेफिनेटली यहाँ पर बहुत प्यार है, लेकिन दोनों को भी ऐसा लगता है कि इस रिश्ते में आगे बढ़ना कहीं रिस्क है, बहुत परेशानी से जूझना पड़ेगा, बहुत प्रॉब्लम हो सकते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि आप दोनों भी एक दूसरे से इतना ज़्यादा प्यार करते हो कि आप ना मतलब कहीं ना कहीं देखो फोर ऑफ कप्स, रिजेक्शन का डर दोनों को भी, ये दोनों की सेम फीलिंग है। दोनों चाहते हो इस रिश्ते की न्यू बिगनिंग करना, दोनों को भी डर लगता है आगे बढ़ना, और दोनों भी बहुत ज़्यादा प्यार करते हो एक दूसरे से, और रिजेक्शन का डर। आपको भी लगता है कि वो इंसान कुछ अगर उसने नहीं बोल दिया तो, उस इंसान को भी लगता है कि वो तो आपसे बहुत प्यार करते हैं, वो आपकी तरफ बढ़ना भी चाहते हैं, लेकिन कहीं आपने रिजेक्शन दिया तो, आपने रिजेक्ट कर दिया तो, तो ये बात है। दोनों भी एक दूसरे के बिना बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हो, डल और बहुत बोरिंग सा फील कर रहे हो, और एक दूसरे के बिना रह भी नहीं सकते गाइस आप। अब देखते हैं आपके पर्सन की करंट फीलिंग, ये दोनों की सेम फीलिंग है, ठीक है।
दोनों भी डल बोरिंग सा फील कर रहे हो। राशि है यहाँ पर कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी और जेमिनाई। देखो आपके पार्टनर को मे भी कोई इस इंसान के कान भरने की कोशिश कर रहा है। हो सकता है कि जो नहीं चाहते आपका रिश्ता आगे बढ़े या जलते हैं आपके ऊपर, ऐसे लोग इस इंसान को कुछ आपके बारे में गलत बोल रहे हो, ऐसे भी हो सकता है गाइज, या कोई third party हो सकती है यहाँ पर। मुझे नहीं समझ में आता ये लोग ऐसे क्यों होते हैं जो दूसरों का बुरा चाहते हैं, दूसरों के बीच में झगड़े लगाने की कोशिश करते हैं। तो देखो पेंटाकल्स, ये भी एक बड़ा रीज़न है इस रिश्ते में कि आपके पार्टनर को स्टेबिलिटी नहीं मिल रही है, उसके करियर में, उसके फाइनेंस में उसको स्टेबिलिटी चाहिए जो अभी तक नहीं मिल रही है, और वो इंसान इस रिश्ते में भी स्टेबिलिटी चाहते हैं जो अभी तक नहीं आई है। ठीक है, तो मुझे ऐसा लगता है कि आपके पर्सन आपको चाहते बहुत ज़्यादा है, लेकिन कहीं ना कहीं हो सकता है कि इंसान किसी के साथ बिजनेस करना चाहता हो या उसके फ्रेंड ऐसे हैं जो आपके बारे में गलत बोल रहे हो, ऐसा हो सकता है गाइस। और ये सब सोर्स की एनर्जी है, देखो एक न्यू बिगनिंग, सच्चाई के साथ न्यू बिगनिंग तो वो खुद भी चाहते हैं ना, लेकिन इस इंसान को कोई पट्टी पढ़ा रहा है आपके बारे में, गलत सलत बातें बोल रहा है। और मुझे कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि इंसान अपने फाइनेंस पर भी बहुत फोकस करने की कोशिश कर रहा है, वो अपने फाइनेंस में कुछ करना चाहता है। मुझे तो ऐसा लगता है कि इंसान है जैसे कि बेलगाम हो चुका है, अपनी ही धुन में, अपनी इसमें आगे भाग रहा है। ठीक है, ऐसे भी हो सकता है कि उसको कुछ करके दिखाना है, उसको साबित करना है खुद को। टेन ऑफ कप्स और नाइन ऑफ सोर्स, देखो बहुत लोगों के लिए हो सकता है कि इस इंसान ने आपको कमिटमेंट नहीं दिया है, आप चाहते हो इस इंसान के साथ शादी करना, और कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है कि इस इंसान ने शादी का वादा किया था आपसे, लेकिन उस वादे को नहीं निभाया। अब देखो नाइन ऑफ सोर्स की एनर्जी आई है, रातों की नींद गायब है, बहुत सोचते हैं, जो कुछ भी आपसे झूठ बोला या झूठे वादे इस इंसान ने किए, तो आप बहुत पछता रहे उन बातों के लिए कि उन्होंने आपके साथ ऐसा गलत नहीं करना चाहिए था, जो भी उन्होंने किया वो बहुत गलत किया। टेन ऑफ कप्स की एनर्जी है, कमिटमेंट देने के बारे में सोचते हैं, शादी के बारे में सोचते हैं, और रात को बड़े बेचैन हो जाते हैं। जब भी अकेले हो जाते हैं इंसान बहुत बेचैन हो जाते हैं, आपकी याद बहुत आती है। देखो यहाँ पर भी कैसे एनर्जी है, वो रात को सोते नहीं हैं और मे भी आप भी नहीं सोते हो, दोनों की हालत बहुत ख़राब है। आपके पर्सन आपसे शादी करना चाहते हैं और वो इसके बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। और कुछ लोग तो यहाँ पर ऐसे भी है कि आप दोनों की शादी हो चुकी है, लेकिन दूसरों की वजह से आपकी शादी टूटने के कगार पर है, डिवोर्स की नौबत आ गई है, रातों को नींद नहीं आ रही है, परेशान हो रहे हो। आप दोनों में अच्छी बनती है, लेकिन दूसरों की वजह से झगड़े होते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं गाइस। अगर आपकी शादी हुई है तो भी ऐसा हो रहा है। दिसन, इस इंसान को पता है कि इसका फ्यूचर ब्राइट है तो वो आपके साथ है। इस इंसान को पता है कि इसकी खुशी किसके साथ है, ये सब जानता है। देखो कितना प्यार करता है इंसान आपसे, लेकिन वो अपना प्यार छुपाता है। ये इंसान आपको बहुत चाहता है और उसकी खुशी भी आपके साथ है, उस इंसान को पता है। और इतना प्यार होने के बावजूद ये इंसान अपना प्यार छुपा रहा है। बहुत feelings है, बहुत इमोशंस है और वो अपनी feelings आपसे छुपा रहे हैं।
आपकी FEELINGS देख लेते हैं, आप क्या कुछ फील कर रहे हो इस इंसान के लिए, आप क्या कुछ फील कर रहे हो। सिक्स ऑफ सोर्ड्स, आप चाहते हो जल्द से जल्द ये इंसान आ जाए बस आपके पास वापस। राशि है Libra, Aquarius, Gemini, Cancer, Scorpio, Pisces, ठीक है। तो आप चाहते हो जल्द से जल्द ये इंसान वापस आए, ये सब कुछ जो भी हालात है ये चेंज हो जाए। थ्री ऑफ कप्स, आप सेलिब्रेशन चाहते हो, आप इस इंसान के साथ खुश रहना चाहते हो। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि अगर कोई third party है तो आप चाहते हो कि इंसान third party से बाहर निकले। यहाँ पर भी थ्री ऑफ पेंटाकल्स है, जो इंसान, जैसे कि जो लोग इस इंसान को गलत सलत बातें भर रहे हैं आपके बारे में, उसके बारे में भी शायद आप सोच रहे हो। अगर कोई third party है तो आप चाहते हो इंसान उससे बाहर निकले। Three of cups, Cancer, Scorpio, Pisces. Two of cups, ये थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी से निकल कर ये इंसान टू ऑफ कप्स की एनर्जी में आना चाहिए, ऐसे आपको लगता है। लॉन्ग डिस्टेंस में भी हो सकते हैं आप लोग, आप चाहते हो इंसान ट्रैवल करके आपके पास वापस आए। अगर कोई third party है तो उससे बाहर निकले और आपके सामने आकर बस अपना प्यार जाहिर करे। और आप इस इंसान से बेहद प्यार करते हो। टू ऑफ कप्स की एनर्जी है यहाँ पर, बहुत चाहते हो आप इस इंसान को, बहुत प्यार करते हो और मिलने की चाहत आपके दिल में बहुत ज़्यादा है इस इंसान के लिए। ये आपकी एनर्जी है। अब देखते हैं आपके लिए क्या गाइडेंस है। देखो, सबसे पहला ही कार्ड यहाँ पर है love, बहुत ही खूबसूरत प्यार आपके डेस्टिनी में लिखा है, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आपका प्यार आपके पास ज़रूर आएगा। ना डरने की ज़रूरत है, ना चिंता करने की ज़रूरत है, या नेगेटिव सोच में तो बिल्कुल भी नहीं रहना है। मोटिवेशन, आपको कुछ ऐसा सुनना है जिससे आप मोटिवेट हो सको। किताबें पढ़ो, कुछ ऐसी ऑडियो क्लिप्स सुनो जिससे आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिले, क्योंकि आप ऐसे दिख रहे हो ना, देखो कैसे हालत हो गई है आपकी, बड़े परेशान से हो गए हो, नेगेटिव सोच रहे हो। कुछ ऐसा सुनो, कुछ ऐसा देखो जिससे आपको एक स्फूर्ति मिले, एक हिम्मत मिले। बॉटम में नॉलेज, नॉलेज गेन करने की आवश्यकता है। आप जो कुछ भी कर रहे हो, चाहे स्टडी कर रहे हो, चाहे कोई जॉब कर रहे हो, जो कुछ भी आप कर रहे हो उससे रिलेटेड आपको नॉलेज गेन करना है, ठीक है। अगर स्टूडेंट हो तो आपको स्टडी करने की आवश्यकता है। फॉरगिवनेस की आवश्यकता है यहाँ पर। मुझे तो लगता है कि इस इंसान ने बहुत सारी गलतियाँ कर दी है। देखो, इस इंसान को माफ़ करोगे तो दो फ़ायदे हैं, एक तो आपको आपका प्यार मिल जाएगा, दूसरी बात यह है कि आपके दिल का बोझ हल्का हो जाएगा। तो माफ़ कर दो, एंजल आपसे कहते हैं कि माफ़ कर दो इस इंसान को, और जैसे आप इस इंसान को माफ़ करोगे तो आपका प्यार आपकी तरफ आ जाएगा, क्योंकि बहुत तरसे हो आप, बहुत तड़पे हो आप इस इंसान के लिए। तो माफ़ कर दो इस इंसान को, ये आपके लिए ज़रूरी है। ओके, यहाँ पर है your voice is my favourite sound. आपकी आवाज़ आपके पार्टनर को बेहद पसंद है। मे बी वो आपकी आवाज़ सुन रहे हैं, मे बी उनके पास आपकी आवाज़ रिकॉर्ड है और वो सुनते रहते हैं आपकी आवाज़ को। You are my sunshine on a rainy day. आप ही इनके सनशाइन हो। जब भी देखो बादल आते हैं, जब बहुत अंधेरा पड़ता है तो उस इंसान को आप देखते हो उस अंधेरे में एक रोशनी, ठीक है। ये इंसान आपको ही, जैसे कि आपको ज़रूरत है मोटिवेशन की, तो इस इंसान को जब आपको देखते हैं तो इस इंसान को एक स्फूर्ति मिलती है जीने की। जब चारों तरफ अंधेरा हो तो इस इंसान को आप देखते हो एक उजाला, एक रोशनी। ये बहुत ही खूबसूरत बात है। और यहाँ पर आया है I stupidly smile at my phone when I see your name on the screen. आपके पर्सन जब भी उन आपका नाम स्क्रीन पर देखते हैं तो इंसान बेवकूफ़ की तरह हंसते रहते हैं। अब इसके पीछे क्या रीज़न है आपको शायद पता है। आपके पार्टनर आपसे कहते हैं कि सच्चा प्यार वही होता है जो एक दूसरे के बारे में जानता है, सीखता है, एक दूसरे से बहुत कुछ सीखता है, एक दूसरे को ग्रो करने में हेल्प करता है, ठीक है। सच्चा प्यार वही होता है। सच्चा प्यार वही होता है जो एक दूसरे के लिए कभी भी गिव अप नहीं करते हैं, ठीक है। तो बहुत ही आपके पार्टनर की जो सोच है मुझे बहुत ही अच्छी लग रही है। वो इंसान आपको बहुत प्यार करता है, आपको बहुत चाहता है और वो कभी भी आपको नहीं भूल सकता, ठीक है। तो यही थे आपकी रीडिंग। अगर आपके साथ रेजोनेट करता है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।